गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग STATIC G.K पर बात करेंगे और जिस टॉपिक को हम लोगों ने चुना है डिस्कशन करने के लिए वो है भारत में प्रथम। आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन STATIC G.K से जो संबंधित है ये दूसरा वीडियो सेशन होगा। पिछले STATIC G.K में हम लोगों ने प्रथम भारतीय पर बात किया था, तो प्रथम भारतीय अथवा भारत में प्रथम चीज एक ही है, थोड़ा सा इसमें टेक्निकल हेरफेर है। तो आज का हमारा ये वीडियो सेशन ये मान के चला जाए कि ये पिछला ही वीडियो सेशन का ये अगली कड़ी है, उसका ये सिक्वेल पार्ट है। ये आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिनको किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में प्रथम होने का गौरव प्राप्त हुआ है। तो चलिए इस वीडियो सेशन की शुरुआत करते हैं भारत में प्रथम, जो कि किसी भी एग्जाम्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो चाहे एग्जाम्स इंटरमीडिएट लेवल का हो, स्नातक लेवल का हो, ये सभी तरह के परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। जीके के पेपर में ये प्रथम भारतीय या भारत में प्रथम से सवाल जरूर और जरूर आने होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होगा आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो चलिए आज के इस वीडियो सेशन की शुरुआत करते हैं भारत में प्रथम, और सबसे पहले जो टॉपिक लेते हैं वो है पुरुष वर्ग। सबसे पहले हम लोग जो टॉपिक लेते हैं वो है पुरुष वर्ग। देखते हैं कि पुरुष वर्ग में कौन-कौन से लोग है ना प्रथम होने का गौरव हासिल किया है। चलिए, भारत का प्रथम राष्ट्रपति जो पद पर रहते हुए रहते हुए दिवंगत हुए, मतलब डेथ उनका हो गया, आप ऐसे समझे, तो ये थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। ये जो थे वो डॉक्टर जाकिर हुसैन। जा, जाकिर हुसैन देश के प्रथम ऐसे राष्ट्रपति हुए जो कि कार्यकाल के दौरान ही उन, उनका देहांत हो गया। चलिए हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं। भारत का प्रथम भारत का प्रथम दलित राष्ट्रपति, भारत का प्रथम दलित राष्ट्रपति, और ये जो थे के आर नारायणन थे। ये जो थे वो के आर नारायणन थे। चलिए बात को हम लोग आगे लेके चला जाए। ये सारी बातें ये भारत के संदर्भ में हो रहे हैं, तो इस बात को ध्यान में रखा जाए। चलिए भारत का प्रथम, चलिए अब हमें बात करना है बैकवर्ड कास्ट से जुड़ा हुआ है। देखिए जो के आर नारायणन थे ना, ये पहले ये एससी समुदाय से जुड़े हुए राष्ट्रपति थे। भारत का प्रथम राष्ट्रपति जो कि बैकवर्ड कम्युनिटी से जुड़ा था, जो पिछड़ा वर्ग से जुड़ा था। चलिए भारत का प्रथम राष्ट्रपति जो है ना बैकवर्ड बैकवर्ड कास्ट से जुड़े थे, से जुड़े थे और वे थे ज्ञानी जैल सिंह। ये देश के प्रथम सिख भी राष्ट्रपति थे, ठीक है ना। ज्ञानी जैल सिंह जो थे वो बैकवर्ड कम्युनिटी, कम्युनिटी से ये बिलोंग करते थे। चलिए, भारत की प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री, अब हम बात को आगे लेके चलते हैं। भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी, जो कि कांग्रेस से बिलोंग नहीं करते थे, चलिए प्रधानमंत्री, तो ये जो थे मोरारजी देसाई थे। ये देश के ये पहले ऐसे प्रधानमंत्री हुए जो कि गैर कांग्रेसी थे। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। नंबर फाइव, चलिए भारत का प्रथम प्रधानमंत्री, भारत का प्रथम प्रधानमंत्री जो कि है ना, आ, या जिन्होंने, जो किया जिन्होंने लोकसभा का सामना नहीं किया, लोकसभा का सामना नहीं किया, ठीक है ना। ये देश के सबसे कम समय के भी ये प्रधानमंत्री थे और इन्होंने कभी लोकसभा का सामना नहीं किया। ये थे है ना चौधरी चरण सिंह, ये थे चौधरी चरण सिंह। चलिए चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देश का या भारत का प्रथम, ठीक है ना, प्रतिपक्ष नेता, आप ऐसे समझिए प्रतिपक्ष नेता तो राम सुभग सिंह थे, ठीक है ना। राम सुभग सिंह देश के प्रथम प्रतिपक्ष नेता थे। चलिए बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। भारत का प्रथम है ना, उसको आप इलेक्शन कमिश्नर समझिए, निर्वाचन आयुक्त है ना, निर्वाचन आयुक्त जो थे, इलेक्शन कमिश्नर जो थे वो थे सुकुमार सेन, वो थे सुकुमार सेन। चलिए देखिए हमारा जो फर्स्ट जो कैबिनेट का गठन हुआ था, जो प्रथम जो केंद्रीय मंत्रिमंडल का गठन हुआ था, तो उनसे संबंधित सवाल जरूर और जरूर पूछे जाते हैं। उसमें कुछ इंपॉर्टेंट मंत्रालय है, पहले उनको देखा जाए कि वो भारत के वो प्रथम मंत्री कौन थे जो कि उस मंत्रालय से बिलोंग करते थे। चलिए भारत का प्रथम गृह मंत्री, जैसे कि भारत का प्रथम है ना होम मिनिस्टर, गृह मंत्री जो थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है ना। ये देश के ये प्रथम गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। चलिए हम लोग आगे बात को बढ़ाते हैं। भारत का प्रथम, भारत का प्रथम कृषि मंत्री, थोड़ा देखा जाए, भारत के जो प्रथम कृषि मंत्री थे ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को ना एग्रीकल्चर पोर्टफोलियो दिया गया था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो भारत के प्रथम कृषि मंत्री थे। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं। भारत का प्रथम रेल मंत्री, भारत का प्रथम रेल मंत्री, और ये थे जॉन मथाई थे। भारत के प्रथम जो रेल मंत्री थे वो जॉन मथाई थे। हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। भारत का प्रथम, ठीक है ना, वित्त मंत्री सन्मुख चेट्टी थे, ठीक है ना। भारत के प्रथम जो जो वित्त मंत्री थे वह सन्मुख चेट्टी थे। तो बच्चों ये एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आपके लिए। चलिए इसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा, एक चीज को एक बार एक बार फिर से रिव्यू कर लेते हैं। भारत का प्रथम प्रधानमंत्री है ना, जिन्होंने लोकसभा का कभी सामना नहीं किया था, वे थे है ना चौधरी चरण सिंह। ये सबसे आ, कम समय तक रहने वाले देश के प्रधानमंत्री भी थे, ठीक है ना। जाहिर सी बात है कि इनके साथ ही ऐसा मामला हुआ होगा कि लोकसभा का सामना करने के पहले ये अपने पद से हट गए होंगे। चलिए भारत के प्रथम प्रतिपक्ष नेता यानी कि अपोजिशन लीडर, अगर आप प्रतिपक्ष नेता नहीं समझ में आ रहा है तो आप इसको इंग्लिश में समझिए अपोजिशन लीडर। तो भारत के जो सबसे फर्स्ट जो अपोजिशन लीडर थे वो थे राम सुभग सिंह थे। चलिए भारत का प्रथम निर्वाचन आयुक्त, आप मुख्य निर्वाचन आयुक्त भी मान सकते हैं, वो थे सुकुमार सेन थे। भारत का प्रथम गृह मंत्री थे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए भारत का प्रथम कृषि मंत्री का जो पद दिया गया था वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को वो पद दिया गया था। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं। भारत का प्रथम जो रेल मंत्री थे वो जॉन मथाई थे और भारत का जो प्रथम वित्त मंत्री थे वो सन्मुख चेट्टी थे। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे कैरी करते हैं। नंबर ट्वेल्व, भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री, भारत का प्रथम जो शिक्षा मंत्री थे ये थे अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद जो थे वो भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। चलिए भारत का प्रथम श्रम मंत्री है ना, लेबर मिनिस्टर, और भारत के जो सबसे प्रथम जो श्रम मंत्री थे वो थे जगजीवन राम थे। और भारत के जो प्रथम जो श्रम मंत्री थे वो जगजीवन राम थे। चलिए भारत के प्रथम वाणिज्य मंत्री देख लेते, कॉमर्स मिनिस्टर है ना, भारत का प्रथम, भारत का प्रथम आप ऐसे समझिए वाणिज्य मंत्री जो थे वाणिज्य मंत्री जो थे, ठीक है ना, वो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, वो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी। चलिए भारत के प्रथम कानून मंत्री को थोड़ा सा देख लेते हैं। भारत का प्रथम जो कानून मंत्री थे, जाहिर सी बात है कि कानून के जानकार है ना, भीमराव अंबेडकर से कोई बड़ा उस समय कोई था ही नहीं, तो जाहिर सी बात है कि जो मंत्री होने का है ना उनका होना स्वाभाविक है, कानून मंत्री होना उनका स्वाभाविक है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो भीमराव अंबेडकर थे, ठीक है ना, वो उस समय जब हमारा प्रथम जो केंद्रीय मंत्रिमंडल बना तो उसमें जो कानून मंत्री के रूप में जो नियुक्त किए गए थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री हो गया अबुल कलाम आजाद, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये इस ये कई बार पूछा जा चुका है कि देश के जो प्रथम जो आ, शिक्षा मंत्री थे वो डॉक्टर अबुल कलाम आजाद थे। भारत का प्रथम जो श्रम मंत्री थे वो थे जगजीवन राम थे। भारत का प्रथम वाणिज्य मंत्री थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। चलिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी से संबंधित एक और बात, ठीक है ना, भारत का प्रथम व्यक्ति या भारत का प्रथम मंत्री, आप ऐसे समझे, भारत का प्रथम मंत्री जिन्होंने केंद्रीय मंत्रिमंडल से केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया हो, केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया हो, वो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ठीक है ना, श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। यानी कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी ये पहले भारत के ऐसे मंत्री थे केंद्रीय मंत्रिमंडल में जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे देखते हैं। देखिए गैर हिंदी राज्य से, ठीक है ना, गैर हिंदी राज्य से सबसे पहले प्रधानमंत्री कौन देश का बना था, तो वो थे पीवी नरसिम्हा राव। इसके पहले कि जो भी प्रधानमंत्री थे उनका संबंध हिंदी बेल्ट से था, ठीक है ना, हिंदी भाषी क्षेत्र से था। भारत का प्रथम, भारत का प्रथम, ठीक है ना, गैर हिंदी, गैर हिंदी भाषी राज्य से है ना प्रधानमंत्री कौन थे, तो वो थे है ना पीवी नरसिम्हा राव, पीवी नरसिम्हा राव। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। नंबर 18 बहुत इंपॉर्टेंट, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। चलिए राज्यसभा से देखिए, राज्यसभा से चुने जाने वाले, चुने जाने वाले प्रथम प्रधानमंत्री, देखिए हालांकि ये बात पुरुष कैटेगरी का चल रहा है, लेकिन फिर भी इसमें महिला का नाम आ गया है। भारत से राज्यसभा से, सॉरी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है, राज्यसभा से चुने जाने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो थी है ना श्रीमती इंदिरा गांधी। श्रीमती इंदिरा गांधी ये राज्यसभा से चुने जाने वाली देश की ये प्रथम ये महिला प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी। पुरुष वर्ग में जो थे, आप यहाँ से बात को क्लियर कर लिया जाए, जो पुरुष वर्ग में ये जो व्यक्ति थे वो थे देवगौड़ा, जिनका जो नामांकन हुआ था वो राज्यसभा से हुआ था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके लिए। चलिए, भारत के प्रथम, आप ऐसे समझिए कि उपराष्ट्रपति, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, तो भारत के जो प्रथम जो उपराष्ट्रपति थे, थे वो थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है ना, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इस राधाकृष्णन के नाम से ये ज्यादा मशहूर है, ठीक है ना। और राज्यसभा का प्रथम सभापति भी यही थे, ठीक है ना। क्योंकि आपको पता है कि राज्यसभा का जो सभापति होता है वो देश के उपराष्ट्रपति ही होता है। तो जाहिर सी बात है कि एस राधाकृष्णन देश के पहले उपराष्ट्रपति थे, तो राज्यसभा का जो पहला जो सभापति होगा वो भी आ, मतलब एस राधाकृष्णन होंगे। तो हम ऐसे कह सकते हैं राज्यसभा का राज्यसभा का प्रथम सभापति, पहला सभापति, ठीक है ना। चलिए, तो ये जो थे वो थे एस राधाकृष्णन थे। राज्यसभा के जो प्रथम जो सभापति थे वो एस राधाकृष्णन थे। चलिए, भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष, अब हम अब लोकसभा की ओर आते हैं। लोक है ना, ऐसे इसको लिखना ज्यादा बेहतर होगा। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे भाई? प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? ठीक है ना, तो मावलंकर, जी वी मावलंकर, जी वी मावलंकर जो थे वो देश के प्रथम वो लोकसभा अध्यक्ष थे। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। भारत का प्रथम रक्षा मंत्री, भारत का प्रथम रक्षा मंत्री तो वो थे है ना बलदेव सिंह थे। ये देश के ये फर्स्ट ये डिफेंस मिनिस्टर थे। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं, है ना। भारत का प्रथम थल सेनाध्यक्ष, भारत का प्रथम थल सेनाध्यक्ष, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए सुपर इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जिसमें कि हम लोग प्रथम पर बात कर रहे हैं और ये सारे ये परीक्षा से रिलेटेड चीज है। तो भारत के जो प्रथम जो सेनाध्यक्ष थे वो महाराज राजेंद्र जी थे, महाराज राजेंद्र जी थे। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते ट्वेंटी फोर में, है ना। भारत का प्रथम, भारत का प्रथम, ठीक है ना, एयर चीफ मार्शल, भारत का प्रथम एयर चीफ मार्शल कौन थे भाई?
भारत के प्रथम एयर चीफ जो मार्शल थे वो थे एस मुखर्जी, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट ये सारी बातें हैं। चलिए, भारत का प्रथम, भारत का प्रथम है ना जल, आ, उसको आप कहिए नवल चीफ, है ना, उसको इंग्लिश में कहिए नवल चीफ, आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। भारत का प्रथम जो नवल चीफ कौन थे भाई, थोड़ा सा देखते हैं इसको, है ना। नेवी, नेवी के जो चीफ थे वो कौन थे, तो वो थे आर डी कटारी, वो थे आर डी कटारी जो थे वो देश के प्रथम नवल चीफ थे, ठीक है। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं। स्वतंत्र भारत का, स्वतंत्र भारत का पहला कमांडर इन चीफ, स्वतंत्र भारत का पहला कमांडर इन चीफ, है ना, तो ये थे, है ना, के एम करियप्पा। के एम करियप्पा जो थे ये देश के प्रथम कमांडर इन चीफ थे। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं। भारत का प्रथम, भारत का प्रथम, ठीक है ना, फील्ड मार्शल, भारत के प्रथम जो फील्ड मार्शल थे वो थे सैम मानिकशा, सैम मानिकशा। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते, सॉरी 28 नंबर की ओर हम लोग आते हैं। चलिए, प्रथम वित्त, वित्त आयोग अध्यक्ष, है ना, देश के प्रथम, है ना, भारत का प्रथम, भारत का प्रथम वित्त आयोग, वित्त आयोग अध्यक्ष कौन थे भाई? भारत के जो प्रथम वित्त आयोग अध्यक्ष थे वो थे केसी नियोगी, वो थे केसी नियोगी। चलिए हम लोग आते हैं 29 की तरफ। चलिए, प्रथम फिल्म निर्माता, है ना, जिसको भारत रत्न मिला, ठीक है ना, प्रथम फिल्म निर्माता, ठीक है ना, जिन्हें भारत रत्न, भारत रत्न दिया गया, यानी कि फर्स्ट ऐसा फिल्म प्रोड्यूसर जिसको जिसने भारत रत्न को प्राप्त किया है, ठीक है ना, और वो व्यक्ति है सत्यजीत रे, और वो व्यक्ति है सत्यजीत रे। चलिए हम लोग 30 नंबर पर आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, ठीक है ना, और ये थे सर आशुतोष मुखर्जी, सर आशुतोष मुखर्जी। चलिए तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। अब हम लोग थोड़ा महिला कैटेगरी में देख लेते हैं कि प्रथम महिला कौन हुई किसी खास क्षेत्र में। चलिए अब हम लोग महिला कैटेगरी के बारे में बात करेंगे।
चलिए 31 की तरफ आते हैं। ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल में सबसे पहले जो महिला मंत्री कौन थी, तो चलिए इसको देखते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल में, केंद्रीय मंत्रिमंडल में भारत की प्रथम महिला मंत्री, ठीक है ना, और वो थी राजकुमारी अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर, जो कि स्वास्थ्य विभाग इनको दिया गया था, ठीक है ना। यह भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री भी थी, स्वास्थ्य मंत्रालय इनको दिया गया था, ठीक है ना। ये देश की प्रथम, है ना, हेल्थ मिनिस्टर भी रही है, हेल्थ मिनिस्टर भी थी। चलिए, तो ये बहुत बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सुपर इंपॉर्टेंट बात है। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसको रिव्यू कर लेते हैं एक बार। केंद्रीय मंत्रिमंडल में भारत की प्रथम महिला मंत्री, ठीक है ना, वो थी राजकुमारी अमृत कौर, इनको स्वास्थ्य मंत्रालय दिया गया था। ये केवल महिला मंत्री नहीं थी, ये देश की ये प्रथम हेल्थ मिनिस्टर भी थी। आप ऐसे समझिए, इनको फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर होने का इनको गौरव भी प्राप्त है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। चलिए 32 में हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। भारत के किसी राज्य की प्रथम जो महिला राज्यपाल है, ठीक है ना, भारत, भारत के किसी राज्य के प्रथम, अब हम लोग महिला कैटेगरी में हैं तो हर बात महिला से संबंधित बात करेंगे। भारत के किसी राज्य की प्रथम जो महिला जो गवर्नर या राज्यपाल उसको कहिए आप, है ना, और वो थी, ठीक है ना, सरोजनी नायडू। ये प्रथम राज्यपाल थी यूपी की, सरोजनी नायडू। चलिए बात को हम लोग आगे देखते हैं। भारत के किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ठीक है ना, भारत के किसी राज्य के प्रथम महिला, ठीक है ना, मुख्यमंत्री, तो ये थे सुचेता कृपलानी, ये थी सुचेता कृपलानी। और ये यूपी की ये फर्स्ट सीएम के रूप में, है ना, महिला सीएम के रूप में ये सुशोभित हो चुकी है। चलिए उच्च न्यायालय, आगे बात को बढ़ाते हैं। उच्च न्यायालय, देश के उच्च न्यायालय, ठीक है ना, के प्रथम महिला न्यायाधीश, प्रथम महिला न्यायाधीश, तो ये थी अन्ना चंडी। ये जो थी वो थी अन्ना चंडी, बहुत इंपॉर्टेंट। चलिए हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं। उच्च न्यायालय के, उच्च न्यायालय के प्रथम, ठीक है ना, मतलब मुख्य न्यायाधीश, है ना, प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश, ये तो अन्ना चंडी प्रथम न्यायाधीश थी लेकिन मुख्य न्यायाधीश नहीं थी। तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश होने का गौरव किसे प्राप्त हुआ भाई? तो चलिए ये थी लीला सेठ, ये थी लीला सेठ। ये देश की प्रथम महिला ये न्यायाधीश थी, मुख्य न्यायाधीश थी किसी उच्च न्यायालय से संबंधित। चलिए बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। सर्वोच्च न्यायालय, अब हमारा आता है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला, ठीक है ना, न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट तक जाने वाली जो प्रथम महिला न्यायाधीश थी उनका नाम था फातिमा बीबी, ठीक है ना, फातिमा बीबी, ठीक है ना, ये उस सुप्रीम कोर्ट तक जाने वाली ये प्रथम ये महिला न्यायाधीश थी। चलिए 37 में आते हैं, ये सारी बात इंपॉर्टेंट है। चलिए लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर, और वो जो थी वो मीरा कुमार, और वो जो थी वो मीरा कुमार। चलिए एक इंपॉर्टेंट बात यहां पर मेंशन किया जाए कि देश की प्रथम, देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति, चलिए तो महिला कैटेगरी में जो देश की जो प्रथम राष्ट्रपति बनी वो थी प्रतिभा पाटिल, वो थी प्रतिभा पाटिल। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं 39 में, देश या भारत जो भी कहिए, देश की प्रथम आदिवासी, ठीक है ना, आदिवासी महिला राष्ट्रपति। हालांकि पुरुष कैटेगरी में तो अभी कोई हुआ नहीं है, अगर राष्ट्रपति भी पूछता है तो वो द्रौपदी मुर्मू होगी और महिला राष्ट्रपति भी पूछता है तो वो द्रौपदी मुर्मू ही होगी। तो देश की प्रथम आदिवासी, ठीक है ना, महिला राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति, हालांकि केवल राष्ट्रपति भी कहना काफी है क्योंकि अभी तक कोई पुरुष राष्ट्रपति है ना वो आदिवासी समुदाय से अभी नहीं हुए हैं। तो देश की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति ये है द्रौपदी मुर्मू, ये है द्रौपदी मुर्मू। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देखिए राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव, अब हम आते हैं थोड़ा सा बात को आगे लेके चलते हैं। राज्यसभा की प्रथम महिला, ये सारी बातें महिला से संबंधित है, महासचिव, तो ये थी वी एस रमा देवी। ये वी एस रमा देवी जो थी ये राज्यसभा की प्रथम ये महिला महासचिव थी। चलिए राष्ट्रीय महिला आयोग जो है वह ना उसके प्रथम अध्यक्ष कौन? चलिए जयंती पटनायक। राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम, ठीक है ना, अध्यक्ष। अब ये महिला तो कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि राष्ट्रीय जब महिला आयोग है तो उसका अध्यक्ष भी कोई महिला ही होता है। तो ये जयंती पटनायक जो थी, ये देश की प्रथम, ये राष्ट्र जो राष्ट्रीय महिला आयोग होते हैं उसकी ये प्रथम ये अध्यक्ष थी। नाम था जयंती पटनायक, नाम है जयंती पटनायक। चलिए 42 की तरफ आते हैं, ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए प्रथम आप ऐसे समझिए विधायिका, किसी राज्य विधायिका, जो राज्य में जो आपके लेजिस्लेटिव असेंबली होते हैं, तो राज्य विधायिका, आप इसको सरल भाषा में समझिए, राज्य विधायिका की प्रथम, ठीक है ना, महिला विधायक, प्रथम महिला विधायक यानी कि फर्स्ट, आप इसको दूसरे भाषा में समझे फर्स्ट, ठीक है ना, आ, मतलब member of legislative assembly, first MLA, देश की फर्स्ट एमएलए कौन थी, तो हमको ये बताना है, ठीक है ना। तो वो थी मुथु लक्ष्मी रेड्डी, वो थी मुथु लक्ष्मी रेड्डी, ठीक है ना, ये देश की प्रथम ये एमएलए थी। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं, नंबर 43 की तरफ आते हैं। चलिए देखिए यूपीएससी की प्रथम महिला अध्यक्ष बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी की प्रथम महिला अध्यक्ष, यूपीएससी की जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी, ठीक है ना, वो थे रोज मिलियन, ठीक है ना, Matthews, Rose Million Matthews, sorry sorry Matthews नहीं मैथ्यूज, रोज मिलियन मैथ्यूज, ये यूपीएससी की ये प्रथम ये चेयरपर्सन थी। चलिए एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला, हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं, ठीक है ना। एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली, चढ़ाई करने वाली प्रथम महिला, ठीक है ना, और ये थी कुमारी बचेंद्री पाल, कुमारी बचेंद्री, ठीक है ना, पाल, ये एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली प्रथम महिला थी। चलिए अब एवरेस्ट पर दो बार चढ़ाई करने वाली है ना, दो बार एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला, अब थोड़ा सा दो बार वाला भी देख लिया जाए, ठीक है ना। तो दो बार एवरेस्ट पर, दो बार एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली, चढ़ाई करने वाली महिला का नाम है संतोष यादव, ठीक है ना, वह है संतोष यादव।
चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। चलिए, देश की प्रथम महिला सांसद, देखिए ये तो एमएलए थी, ये जो मुथु लक्ष्मी जो रेड्डी थी ये एमएलए थी। चलिए, देश की प्रथम, देश की प्रथम, ठीक है ना, महिला सांसद यानी कि एमपी, महिला सांसद, ठीक है ना। देश की जो प्रथम महिला सांसद थी वो राधाबाई सुब्बारायन, उनका नाम था राधाबाई सुब्बारायन, ठीक है ना। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। 47, चलिए देश की प्रथम, आप ऐसा समझिए कि किसी राज्य विधानसभा की जो प्रथम महिला उपाध्यक्ष थी, ठीक है ना, देश के किसी राज्य विधानसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष, है ना, विधानसभा के प्रथम जो महिला अध्यक्ष जो देश की जो सबसे पहली बनी वो थी श्रीमती सन्नो देवी, श्रीमती सन्नो देवी। चलिए देश की किसी शहर की प्रथम महिला आप मेयर समझिए, ठीक है ना। चलिए प्रथम महिला मेयर आप ऐसा समझिए सरल भाषा में, प्रथम महिला मेयर का नाम क्या है और वह है तारा चेरियन, मद्रास की, ठीक है ना। ये उस समय नाम मद्रास था, तो मद्रास की जो आ, आ, ये मद्रास शहर से ये जुड़ी हुई प्रथम महिला ये मेयर का नाम था, ठीक है ना, तारा चेरियन। बहुत इंपॉर्टेंट है सभी तरह के एग्जाम्स के लिए। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। देखिए राज्यसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, राज्यसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, राज्यसभा की जो प्रथम जो महिला अध्यक्ष का नाम है वायलेट अल्वा, वायलेट अल्वा। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे कैरी करते हैं। देखिए देखिए देश की प्रथम महिला, आप ऐसा समझिए, देश की प्रथम, ठीक है ना, महिला जिन्होंने ओलंपिक खेलों में भाग लिया, ओलंपिक खेलों में भाग लिया। चलिए ये सवाल आपके लिए छोड़ा जाता है, आप इसे कमेंट बॉक्स में जरूर दें क्योंकि ये बात आप पढ़ चुके हैं। एक सवाल आपके लिए, अगर आप इस वीडियो सेशन को देख रहे हैं तो देश की प्रथम महिला जिन्होंने ओलंपिक खेलों में भाग लिया, उसका नाम आपको कमेंट सेक्शन बॉक्स में देना है। अगर आप अपने आप को एक अच्छा जीके का मानते हैं कि आप अच्छा नॉलेज रखते हैं, चीज़ों को बहुत बारीकी से अगर आप पढ़ते हैं तो आप इसका जवाब आप हमें जरूर भेजेंगे। तो चलिए बच्चों, आज का हमारा वीडियो सेशन की बात इतना ही, लेकिन ये STATIC G.K का ये सीरीज जारी रहेगा। Thank you very much.